आई टी आई मंडी के प्रधानचार्या शिवेंदर डोगरा ने जानकारी देते हुए बताया कि आद्योगी संस्थान में वर्दमान गार्मेंट कंपनी लिमिटेड लुद्याना पंजाब द्वारा केंपस शाक्षातकार लिए गए जिसमें स्विंग टेकनोलोजी, सरफेस और एंब्रोइडरी, ड्रेस मेकिंग, फैशन टेकनोलोजी के वेवसाय से संबंदित 149 अभ्यार्थियों ने भाग लिया। उन्होंने बताया कि इस साक्षातकार के दोरान आई टी आई मंडी के अलावा, आई टी आई मंडी वोमन, आई टी आई जुबिंदनगर और आई आई टी आई भद्रोता तथा आई टी आई पपलोहा सरकागाट से चातर आए हुए थे। इस कंपनी दोरा पचास के करीब अभ्यार्थियों का चैन किया गया जिसके बारे में कंपनी के सयोजक समंदर सिंग्वा, सपना तिवारी ने बताया कि शुरू में कंपनी ट्रेनि 30 रुपे हर महीने दिये जाएंगे। कंपनी में पहले से ही काफी संक्या में लड़कियां, पंजाब, हर्याना, हिमाचल, मद्यपरदिश, जारखंड और उडिसा से काम कर रही हैं। कंपनी दोरा लड़कियों के लिए होस्टल की विवस्ता के साथ-साथ खाने की विवस् गार्मेंट इंडरस्ट्री लड़कियों में टेकनिकल स्कील को बढ़ाने के लिए काम कर रही है, साथ ही उन्हें आत्म निर्बर भी बनाती है। इस संस्ता की ट्रेनिंग काउंसल वा प्लेस्मेंट सेल अधिकारी लता देवी ने बताया की जो अभ्यारती शाक्षातकार म परवीन कुमार अनुदेशक MMB सहित कहियों ने अपना सहयोग दिया। और इसमें से टोटल 49 स्टूडेंट जो हैं वो आज केंपस प्लेस्मेंट के जड़िये सेलेक्ट होई हैं। इनमें से 10 स्टूडेंट्स को जो है सेलेक्शन लेटर आज ही मोके पे दे दिये गए हैं जो कि मार्च के महिने में बहां जोईन कर लेंगी। और बाकी की जो 39 trainees हैं वो भी हमारे पास यहां अपना course complete करेंगी जुलाई तक और उसके बाद वो अगस्त के फर्स्ट वीक में लुध्याना में जाकर बहां ज्वाइन करेंगी। कंपनी की तरफ से उनके लेवर बेलफेर ओफिसर सीरिस मंदर सिंग जी तथा सीनियर असिस्टेंट HR डिपार्टमेंट मेडम सपना तिवारी ने यहां campus इंटू का यौजन किया। हमारे यहां training and placement officer मेडम लता जी ने, रक्षा मेडम तथा रूपलाज जी ने इस campus placement को सफल बनाने के लिए सही होगी।